अस्सलाम वालेकुम। Pakistan ClayTiles में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो के अंदर जो नया काम हमने कंप्लीट किया है उसकी वीडियो आपको दिखाई जा रही है। ये इस साइड के ऊपर हमने स्पाइनिश tile छः बाई नौ साइज़ के अंदर इंस्टॉल की है। ये नंबर वन क्वालिटी में है, इसको हाई टेम्परेचर के ऊपर फायर किया जाता है। इसको बाद में किसी किस्म का पेंट वगैरह नहीं किया गया। पकाई का प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद जो इसका अपना कलर निकला है उसी में इसको फ़िक्स कर दिया गया। इसकी मज़बूती इतनी है कि अगर आप इसको ऊपर चढ़ के पेंट वगैरह करते हैं ये आपका वज़न बर्दाश्त करती है। इसका व्यू आपको दूर से दिखाया जा रहा है, मैं आपको करीब से भी दिखा देता हूँ। Khaprail Tile को इंस्टॉल करते वक्त जो मसले मसाइल आ रहे होते हैं, आप उनके लिए भी हमारे नंबर पे राब्ता कर सकते हैं और पूछ सकते हैं इसको लगाया किस तरह जाता है। हमारे पास इसको फ़िक्स करने के लिए प्रोफेशनल कारीगर भी होते हैं। ये आपको जो कलर लगा हुआ नज़र आ रहा है ऊपर, ये इन्होंने जहाँ सीमेंट नज़र आ रहा था वहाँ लगा दिया। ये वक्ती तौर पे जो सीमेंट की रिकवरी करने के लिए इसको प्रॉपर तरीके के साथ आप बाद में पेंट भी करवा सकते हैं। अगर आपको इसको नेचुरल रहने देते हैं, ये दूर से बिल्कुल फिनिशिंग में नज़र आती है। और इसको, इसके टॉप के ऊपर आपको एक नई चीज़ जो मैं दिखाने जा रहा हूँ, इससे पहले नहीं दिखाई है। ये आप देख सकते हैं टॉप के ऊपर जो हमने बैरल tile इंस्टॉल की है। इसका मकसद ये है कि ये जो tile लगाई गई है ये वाली, इसके जो बैक साइड वाले सुराख हैं उनको बंद किया गया है इसको लगा के। आप इस तरह भी लगा सकते हैं इसको Khaprail Tile को, जो आपका शेड या कनोपी पे तो ऑलरेडी आप जो है वो ये बैरल tile इंस्टॉल करते हैं कटिंग को कवर करने के लिए, लेकिन ये जो tile है ये जो यहाँ लगाई गई है ये नहीं यूज़ होती, बहुत कम यूज़ होती है। जैसा कि आपको मैं नीचे दिखा देता हूँ, ये नीचे जो आपको सुराख नज़र आ रहे हैं सामने, ये शेड के बैक साइड के ऊपर, इनके ऊपर ये लगाई गई है ताकि इनकी जो सुराख हैं वो बंद किए जा सकें। आप ये बंद भी कर सकते हैं। अगर आप इसको उसी तरीके के साथ अगर ओपन भी रहने देते हैं, फ्रंट से ये नज़र नहीं आता, ना इसका इशू होता है। और अक्सर लोग जो हैं वो इसको बंद नहीं करते, चंद लोग हैं जो इसको बाद में बंद करवा देते हैं। सोचा इस वीडियो के अंदर आपको ये भी दिखा दूं कि आपको Khaprail लगाने के बाद आप इसको इस तरीके के साथ बंद भी कर सकते हैं। इसका दूसरा तरीकाकार गुज़िश्ता वीडियो में मैं आपको दिखा चुका हूँ कि बैक साइड के ऊपर जो है आपने इसको सीमेंट के साथ बंद कर देना है, वो भी ठीक है। अगर बाद में आप इसके ऊपर बैरल tile लगवा दें इसी तरीके के साथ तो ये भी आप करवा सकते हैं। Khaprail Tile के हवाले से आपको किसी किस्म की मालूमात चाहिए हो, आप हमारे नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। इसी नंबर पे हमारा व्हाट्सअप है। ये पूरे Pakistan में डिलीवर कर रहे हैं। आप घर बैठे अपना ऑर्डर जो है वो बुक करवा सकते हैं और ये tile मंगवा सकते हैं। हमारे पास Khaprail Tile में अदर design भी मौजूद हैं, अदर साइज़ भी मौजूद हैं। ये जो स्टैंडर्ड साइज़ है अक्सर मैं आपको दिखाता रहता हूँ छः बाई नौ, Khaprail Tile में सबसे ज़्यादा यही साइज़ यूज़ होता है। इसके अलावा हमारे पास स्क्वायर डिज़ाइन भी है, डिस्को tile है। Khaprail Tile में तकरीबन बैरल tile जो इंस्टॉल होती है, बैरल गोला बड़ा साइज़ में, आप वो भी हमसे मंगवा सकते हैं। Khaprail Tile के मुतल्लिक जितनी चीज़ें हैं सारी की सारी आप अपनी मर्ज़ी का design हमसे मंगवा सकते हैं। इस वीडियो के अंदर आपको Khaprail Tile लगाने के बाद जो ऊपर ये बैरल tile इंस्टॉल की जाती है, ये सुराखों को बंद करने के लिए ये चीज़ थोड़ी वाज़ेह करके बताई गई है। ये आप देख सकते हैं इसके सुराख अभी ओपन है और बाद में ये चीज़ जो है इसको बंद कर दिया गया है। मज़ीद अगर कोई चीज़ आपको समझ नहीं आ रही है Khaprail Tile लगाते हुए तो आप हमारे नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। आपको हमारा नुमाइंदा जो है वो प्रॉपर तरीके के साथ गाइड करेगा और जो चीज़ें समझ नहीं आ रही वो आपको समझाएगा। बाकी ये tile जो है आप घर बैठे भी ऑर्डर कर सकते हैं और ये tile मंगवा सकते हैं। ये पूरे Pakistan में डिलीवर कर रहे हैं। आज की वीडियो में आपको जो वर्क कंप्लीट हुआ है उसमें जो नई चीज़ आई थी वो दिखाई गई है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद हो पसंद आई होगी। इसका फ्रंट डबल किया गया है, थोड़ा सा मैं आपको करीब करके दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये जो पहली tile है ये डबल की गई है और बैक साइड के ऊपर जो है वो टोटल सिंगल लगाया गया है। फ्रंट पे बैरल tile इंस्टॉल हुई है चार बाई नौ साइज़ के अंदर और बैक साइड के ऊपर छः बाई नौ tile जिसको स्पाइनिश tile बोला जाता है वो इंस्टॉल की गई है। आपको Khaprail Tile के हवाले से किसी किस्म की मालूमात चाहिए हो आप हमारे नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। ये ऊपर आपको जो कॉर्नर नज़र आ रहा है बड़ा, ये बड़ा वाला कॉर्नर जो स्पाइनिश tile के आगे नज़र आ रहा है, ये इसका इसकी कटिंग के लिए यूज़ होता है। जैसा कि आपको इस कॉर्नर में भी आ नज़र आ रहा होगा। ये मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ कि जहाँ जहाँ कटिंग आएगी वहाँ आप ये बैरल गोला जो है इसको लगवाएंगे। इसका असल मकसद जो है Khaprail Tile की कटिंग जहाँ आती है, जैसा कि आपको ये नज़र आ रहा है, ये इसकी कटिंग को कवर करता है। ये आप चेक कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।